आज हम चुकत्र बोश्ट बनाने जा रहे हैं आदा किलोग बोश्ट लिया है चलिए बनाते ही देखें इस चमज के नाप से दो चमज इसमें तेल डाल दिया है हमारा तेल हो गया है अब हम यह देकि प्यास डालेंगे दो लेटियम साइज की प्यास को उमने इस तरीके से काटे गया प्यास को लाल करेंगे देखें अब हमारा प्यास लाल हो गया अब इसमें गोर्स डाल देएंगे गोर्स डाल तक बड़ा सचनाएंगे अब हमारा प्यास को लिए अब हमारा प्यास को डालेंगे और इसको अच्छे जे भूनेंगे जब कर इसमें लातेगी जाएंगे अब हमारा प्यास को अब हमारा प्यास को अब इसमें पुस्टेवे मसाली डाल देंगे इसमें इस चम्मच के नाप से दो चम्मच रखिया पॉडर एक जब शब्दी पॉडर आदर चम्मच लाल पिष्ट पॉडर एक नमक लेगा अब मैंने इसको बोल के रख दिया था अब अब इसको इसमें डाल देंगे तूछ तूछ बडा ता बान देनेगे और प्राइवन ने देर क्योंकि झूखंदर दाल करते घलाना है आप देखियों हम रख अब हम भी साइस के छी वोल चार्ट नेधे इसमें हम भी से कॉड़ा ज़या है क्यूंकि पॉलिए थाज़ चार तमाटर कार टीए हैं इसको मे इसमें तमाटर डाल कर भीज़ा कर टूलिया है। अब पिसमें समंदर डाल देंगे समंदर डाल दप पासर दल रहेंगे अब पिसमें पानी डाल देंगे वाक आपको तेम गड़रा करें अयुल करें । आपगाया देंगे सम्हाद टेंसर दे तेंसर प्राकनि एक और देला बाल और देंसर लेया किने देंसर गोष्ट बहुत अच्छ का रहा हुआ समय तो ब्राल भी और देह है, तो आपको बिलाइए कि इतना इसका अच्छा कलर आया है यह बहुत ही फाइदे मंद होता है इसको कच्छा भी खाया जाता है क्योंकि इससे भून बहुत ही जादा बढ़ता है और इसको आप लोग एक वाज मेरे जरीपे से बना कर जरूर देखिएगा कमेंट करके बताईएगा कि यह कैसा बना है मेरे चाइनर को लाइक शेयर तो सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा अगली रेसिपी के साथ फिर मिलेंगे अला पीस